हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Facebook ka password बहुत ही आसानी से किस प्रकार देख सकते हैं। जी हां, यदि आप अपने Facebook ka password भूल चुके हैं और आपको याद नहीं है और आप वह अपना फेसबुक अकाउंट लॉगिन करना चाहते हैं बट आपको अपना पासवर्ड ही पता नहीं है, तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Facebook ka password किस प्रकार से देख सकते हैं। तो चलिए, इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। इससे पहले वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपने फेसबुक पर जाना होगा। फेसबुक पर जाने के बाद आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ नीचे सेटिंग पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर फिर से क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी एंड लॉगिन का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलता है चेंज पासवर्ड का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे कि आप दोस्तों अपना पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर अपना करंट पासवर्ड यानी कि पुराना पासवर्ड डालना होगा। यहाँ न्यू पासवर्ड में आपको जो नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं वह डालना होगा। री टाइप न्यू पासवर्ड में आपको मतलब वह पासवर्ड फिर से डालना होगा जो आपने नया पासवर्ड बनाया है। बट अब प्रॉब्लम यह आती है कि आपको अपना पुराना पासवर्ड नहीं याद है। तो दोस्तों चलिए अब भैया बात करते हैं कि आपको अपना पुराना पासवर्ड किस प्रकार से देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपनी जीमेल में जाना होगा। जीमेल में जाने के बाद आपको यहाँ ऊपर की तरफ अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर जाना होगा। प्रोफाइल में जाने के बाद आपको यहाँ मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आपको इधर साइड स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का, तो आपको इस सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए जाना है और दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है पासवर्ड मैनेजर का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स के जो भी पासवर्ड होंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब जैसे आपको अपने Facebook ka password देखना है तो आपको यहाँ फेसबुक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके जितने भी नंबर से आइडियाँ बनी हुई हैं उन सभी नंबर के पासवर्ड आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो आप यहाँ से वह पासवर्ड कॉपी करके देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने Facebook ka password देख सकते हैं। और दोस्तों एक तरीका और है जहाँ से आप अपना पासवर्ड देख सकते हैं, तो उसके लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाना होगा।
इसके बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप ऊपर की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलता है पासवर्ड मैनेजर का, तो आपको पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आप यहाँ ऊपर की तरफ देखेंगे, आपको यहाँ फेसबुक के जितने भी नंबर से पासवर्ड बने हुए हैं वह सभी आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो आप इस प्रकार से अपने पासवर्ड देख सकते हैं। जैसे कि आप किसी का भी पासवर्ड देखना चाहते हैं, तो मान लीजिए आप इसका पासवर्ड देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी अपने Facebook ka password या किसी अदर ऐप का पासवर्ड आसानी से देख सकते हैं और देखकर आप आसानी से अपने Facebook ka password change भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरे को भी बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग एक लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और मेरे अंदर प्रोत्साहन बढ़ता है कि मैं भी और वीडियो बनाऊँ जिससे कि मेरे को लाइक मिले, सब्सक्राइबर बढ़े। तो दोस्तों, इसलिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।